दोस्तों स्वागत है एक नई वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आप किस तरह से iQOO Z5 में या z7 में आप notification animation set कर सकते हैं या कस्टमाइज़ कर सकते हैं। जब आपका नोटिफिकेशन आएगा ना तो किनारे किनारे आपका जो एजेज है उसमें लाइटनिंग इफेक्ट देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे इसको हम AOE भी बोलते हैं, लेकिन यहाँ पे सेटिंग पे चले जाना है आपको, कहीं से भी मोबाइल के सेटिंग पे बस जाना है। सेटिंग पे जाओगे, सेटिंग आइकन पे क्लिक करके तो आपको डायनामिक इफेक्ट दिखेगा। इसमें जाओगे तो एम्बिएंट लाइट इफेक्ट दिखेगा। देखो सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा, ये जो लाइट इफेक्ट होता है ना यहाँ पे ऑन होना चाहिए। यहाँ पे कस्टम टाइम होता है, तो अगर आप चाहते हो हमेशा एनिमेशन हो, नहीं तो आप डेट सेलेक्ट कर सकते हो इतने बजे से इतने बजे तक। तो मैं तो हमेशा के लिए कर रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं बंद कर देता हूँ, चाहे डे हो चाहे लाइट नाइट हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये आपको ऑन रखना है। इसके बाद ये देखो ये इनकमिंग कॉल का है, इसके लिए मैंने वीडियो बना रखा है इनकमिंग कॉल में, तो इसको बंद कर दोगे तो इनकमिंग कॉल का एनिमेशन नहीं होगा। और ये नीचे में नोटिफिकेशन का होता है, तो इनकमिंग कॉल का भी मैंने ऑन कर रखा है वैसे। और यहाँ पे नोटिफिकेशन वाला आपका आ गया सेक्शन, तो नोटिफिकेशन वाले सेक्शन में सबसे पहले नोटिफिकेशन का एनिमेशन अगर ऑन करना है तो इसको ऑन करना होगा। तो यहाँ पे नोटिफिकेशन के लिए सिर्फ दो चीज़ ज़रूरी है, एक तो ये ऊपर वाला तो ज़रूरी है ही और ये भी ज़रूरी है, ठीक है। और ये कॉल का था तो इससे कोई लेना देना नहीं है आपके नोटिफिकेशन वाले के लिए। अब यहाँ पे नोटिफिकेशन ऐप, तो नोटिफिकेशन ऐप ऑल ऐप, या फिर आप किसी स्पेशल ऐप को चूज कर सकते हो जिस ऐप को आप ज़्यादा चलाते हो। जैसे मान के चलो मैं चलाता हूँ सबसे ज़्यादा, मान के चलो सपोज करो जिस पे नोटिफिकेशन भी आए, ऐसा ऐप नहीं जिस पे नोटिफिकेशन ही नहीं कभी आए, यूट्यूब चलाता हूँ। तो जब यूट्यूब का नोटिफिकेशन आएगा, मतलब जिस ऐप को आप यहाँ पे सेलेक्ट कर दोगे, चाहे जो आप ऑल कर दो, जिस ऐप को सेलेक्ट करोगे ना, जिस भी ऐप को सेलेक्ट करोगे अगर उससे नोटिफिकेशन आएगा तो आपका ये जो कॉर्नर है वो लाइट इफेक्ट कैसा देगा, तो आपको सेट करना पड़ेगा। लाइट इफेक्ट पे मैं क्लिक कर लेता हूँ। देखो यहाँ पे कुछ लाइट इफेक्ट आपको दिख रहा होगा अलग अलग टाइप का, है ना। तो सबसे पहले ये लाइट इफेक्ट देख लो। इसके बाद ड्यूरेशन होता है कि आपके नोटिफिकेशन वाले के साथ आप कितना शॉर्ट रखना चाहते हो, लॉन्ग रखना चाहते हो ये ड्यूरेशन या फिर शॉर्ट रखना चाहते हो। तो आप शॉर्ट रखो, थोड़ा बैटरी का कंजप्शन यहाँ पे कम होगा। वीड चौड़ाई कितनी होनी चाहिए, तो चौड़ाई आप अपने हिसाब से डिसाइड कर लो। इसके बाद ट्रांसपेरेंसी कितनी होनी चाहिए, तो ट्रांसपेरेंसी आप देख लो कि डार्क चाहिए या लाइट चाहिए। इसके बाद कलर है, तो कलर में तो आप एडजस्ट करते हो, इफेक्ट जो बना बनाया है ऐसा होता है। अब अगर आप मान के चलो कि अगर मैं कलर पे करके दिखाऊं, जैसे कि मैं यहाँ पे चला गया, मैं बैक कर लेता हूँ एक बार, वापस से गया, वापस से गया और कलर पे, तो यहाँ पे कलर में सेट करने की कोशिश कर रहा हूँ लेकिन कलर सेट नहीं हो रहा है। तो मैं एक बार इन सबको ये आपको डिफ़ॉल्ट पे रखना है, इसके बाद कलर पे आना है और यहाँ पे कस्टम कलर होता है। अभी जब जैसे मान के चलो ये है, ये है, ये है, ये है, ठीक है, तो यहाँ पे दूसरा कलर आपको सेलेक्ट करना होगा एक। जैसे कि मान के चलो ये ग्रीन है तो इसको मैं रेड कर लेता हूँ अपना ये कलर, तो कंफर्म कर दिया तो एक मेरा इफेक्ट बन गया। आपको पता कैसे चलेगा कैसा दिखेगा ये, तो जब आप इफेक्ट ऐसे लोगे ना तभी आपको दिख जाएगा। अभी ट्रांसपेरेंसी मैंने ना बिल्कुल लो कर रखी है, इस वजह से आपको ऐसा हो रहा होगा, ठीक है। और वीट भी थोड़ा सा बढ़ा लेता हूँ। अब देखो यहाँ पे कलर पे जाके दिखाता हूँ आपको। कोई भी कलर चूज करोगे, जितनी बार कलर चूज करोगे उतनी बार आपका यहाँ पे ट्रांजिशन इफेक्ट बन जाएगा नया वाला, ठीक है। तो आप अपने हिसाब से कोई भी ट्रांजिशन इफेक्ट कस्टमाइज कर लो। और यहाँ पे मुझे तो इसमें से ज़्यादा ये वाला ज़्यादा बेटर लगता है फ़ोन के कलर के अनुसार, तो मुझे ये ज़्यादा बेटर लगता है। तो इसी तरह से यहाँ पे अप्लाई कर दोगे तो ये वाला इफेक्ट आपका जब भी नोटिफिकेशन आएगा और जो भी ऐप आपने यहाँ पे सेलेक्ट कर रखा है उन सभी ऐप के नोटिफिकेशन पे ये लाइट आपके कॉर्नर पे जलेगी। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।